Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे सिंक बर्तनों से खचाखच भरी हुई है, मंदिर भक्तों से खचाखच भरा हुआ था, सिनेमा हॉल दर्शकों से खचाखच भरा हुआ है, प्लेटफॉर्म यात्रियों से खचाखच भरा हुआ था। ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस को English में बोलने के लिए हम जैम पैक्ड इस वर्ड का यूज़ करते हैं, जिसका मतलब होता है खचाखच भरा हुआ होना, मतलब पूरी तरह से भरा हुआ होना, कोई भी जगह खाली ना बचना। इसको लेकर सेंटेंसेस बनाने का कोई वेल डिफाइंड रूल तो नहीं है, क्योंकि हम इसको सेंस के अकॉर्डिंग सेंटेंसेस में यूज़ करते हैं। लेकिन don't worry, आप जैसे जैसे एग्जाम्पल्स देखेंगे इस पर बेस्ड आपको इसका मीनिंग अच्छी तरह से समझ में आता जाएगा। तो चलिए आप कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब बेटर तरीके से समझ में आ जाए। सिंक बर्तनों से खचाखच भरी हुई है। The sink is jam packed with the utensils, या फिर the sink is jam packed with the dishes. तुम्हारी अलमारी कपड़ों से खचाखच भरी हुई है, फिर भी तुम्हें नए कपड़े चाहिए। Your cupboard is jam packed with clothes, still you want new ones. या फिर your closet is jam packed with clothes, still you want new ones. मंदिर भक्तों से खचाखच भरा हुआ था। The temple was jam packed with the devotees. The temple was jam packed with the devotees. Cinema hall दर्शकों से खचाखच भरा हुआ है। The cinema hall is jam packed with the audience. The cinema hall is jam packed with the audience. Platform यात्रियों से खचाखच भरा हुआ था। The platform was jam packed with passengers. The platform was jam packed with passengers. अब एक सेंटेंस आपके लिए, बस खचाखच भरी हुई है, इसको हम English में कैसे बोलेंगे ये आप मुझे कमेंट्स में बताइए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है और आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे मेरे रोज़ आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। चलिए अब हम मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।